विसके नेयुके靶न के अग्षारेशन साथें करने के न करनेये में में तो दो चालेशन खालेए और अपने विडियोमें टेंचन लेना हिनी नहीं है औरम बाइबोर तो भीलगुल भी होना हिनी है तो चलो आते भी actual topic के उपर आज क्या हमारे दो topics है Why say language is so important और दूसरा history of say language So why say language is so important क्यों say language इतनी जरूरी है आपकी favorite operating system Android Android की core libraries say language में program गी गई है जो एक बहुत famous software है Oracle उसे भी say language में ही बनाया गया है MySQL नाम का जो एक software है उसे भी c language में program किया गया है सभी तरह के device drivers c language में program किये जाते है अब यह device drivers क्या है So अभी आप आपकी system में मानों कोई device लगाते हो Like a pen drive अभी आपको पता है कि यार ये pen drive है बड़ आपकी system को नहीं पता कि ये क्या है So device driver basically आपकी system को बताता है कि यार यह एक pen drive है उसको इस तरह से use करनी चाहिए या एक storage medium है और एक बार जब आपका device driver install हो जाता है आप अपने device को बढ़ी आराम से use कर पाते हो जो अपने web browsers होते हैं उसके भी major parts c language में program किये जाते हैं और यार unix operating system के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा unix operating system भी c language मे program की गई है actually c language को बनाई गया था unix operating system डेवलप करने के लिए और लगभग सभी hardware dependent programming c language पर की जाती है सब यह गए कुछ points जिससे पता जलता कि c language is important Martin Richard British computer scientist से इन्होंने एक programming language बनाए जिसका नाम था basic combined programming language BCPL सो इसके तीन साल बाद यानि 1969 में Mr. Kane Thompson ने BCPL language में कुछ improvements कुछ modifications करके एक language बनाए जिसका नाम था B language इन्होंने BCPL language का पहला लेटर यूज करके अपने language को नाम दिया जो कि था B language इन्होंने actually Martin Richard को respect देते हुए यह नाम दिया अभी इन्होंने यह programming language क्यों बनाई क्या जर को Unix operating system बनानी थी जो की वर्ल्ड की पहली operating system है वह operating system बनाने के लिए उन्हें एक programming language की जरुवत थी तो उन्होंने वह programming language बनाई थी और actually उन्होंने Unix operating system भी बनाई और इसके तेन साल बाद यानि 1972 में Mr. Dennis Richer ने B language में improvements करके बनाई C language Actually Dennis Richer और Kane Thompson दोनों एक ही जगह काम करते थे 1880 के Bell Laboratory USM में फिर क्या था Mr. Dennis Richer ने C language बनाई वह गये Mr. Kane Thompson के पास और उन्हें बोला Hey Ken, अपने इससी language बनाई ये लो पेड़े काओ मैं क्या बोल रहा था अपनों लोगोंने जो operating system बनाई है अगर हम इसे फिर से C language का यूज करके बनाते है तो operating system में और भी जादा features आएंगे कि सबसे बड़ी बात operating system का portable होना अप उन्होंनों मिल के बनाईंगे क्या तुम तयार हो तो इस तरह बना अपना Unix operating system और Mr. Dennis Richer बने Unix operating system के code developer So ये थी history अपने C language की आज जो भी आपने सिखा उसके अगर आपको एक soft coffee चाहिए तो description में link दी है जाकि आप download कर सकते हो आज के वीडियो पर dependent एक quiz भी solve कर सकते हो quiz solve करने के बाद आपको पता चलेगा कि आपने कितना progress किया तो जाइए और solve कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like जरूर कीजिएगा अगले आने वाले वीडियो के लिए चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा अगर आपको किसी भी टॉपिक की information चाहिए तो मुझे comment करके बताए अगले आने वाले वीडियो में हम उने जरूर कर रहे हैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए goodbye अगले उन्यों नेक्स्ट वीडियो कि अगले आताए अगले बाले वीडियो और के लिए हैं